हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Yatharth Hindi education classes में, जहां हम हिंदी साहित्य के इम्पोर्टेंट प्रश्न पढ़ते हैं और साथ में ही हिंदी ग्रामर के क्वेश्चन भी मैं इसमें सम्मिलित करती हूं, ताकि आपको अपनी तैयारी बेहतर बनाने में हेल्प मिले और आपको यह भी समझ में आ पाए कि आप कितना अपनी तैयारी बेहतर बना चुके हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि डेली आपको इस चैनल पर नई वीडियोस मिलती रहती हैं और जिसमें डेली नए क्वेश्चन आपको मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। आज का पहला प्रश्न है, रचनाकाल की दृष्टि से हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा माना गया है? आपको बताना है कि जो रचनाकाल है इसके आधार पर हिंदी का पहला उपन्यास कौन सा माना गया है। भाग्यवती, पुरुष परीक्षा, चंद्रकांता, श्यामा स्वप्न। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, भाग्यवती रचनाकाल की दृष्टि से प्रथम उपन्यास माना जाता है। यशपाल की किस उपन्यास को महाकाव्य कहा जाता है? यशपाल का कौन सा उपन्यास है? उपन्यास है जो कि महाकाव्य कहलाता है। पार्टी कामरेड, अमिता, झूठा सच, दिव्या। यहाँ पर ये अमित हो गया है, अमित नहीं है, अमिता है, ठीक है। ये सारे ही रचनाएं यशपाल जी की हैं और इनकी किस रचना को महाकाव्य कहा जाता है यह बताना है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन सी है, झूठा सच। जो झूठा सच रचना है यशपाल की, इसे महाकाव्य की संज्ञा दी गई है। अगला प्रश्न है, फ्राइड दर्शन से सर्वाधिक प्रभावित उपन्यासकार निम्न में से कौन है? कौन से उपन्यासकार हैं जो कि फ्राइड दर्शन से प्रभावित रहे? Jainendra, Bhagwati Charan Verma, Bhagwati Prasad Vajpayee. Right answer इसके लिए ऑप्शन ए है, जैनेन्द्र थे जो कि फ्राइड दर्शन से सर्वाधिक प्रभावित उपन्यासकार थे। प्रगतिवादी उपन्यास परंपरा के सबसे प्रधान उपन्यासकार निम्न में से कौन है? सबसे प्रधान उपन्यास, सबसे प्रधान उपन्यासकार कौन है? रांगेय राघव, यशपाल, अमृत राय, भीष्म साहनी। राइट आंसर है ऑप्शन बी यशपाल। प्रगतिवादी उपन्यास परंपरा के सबसे प्रधान उपन्यासकार माने जाते हैं यशपाल। निराला की साहित्य साधना किस विधा की रचना है? रचना का नाम है निराला की साहित्य साधना। इसकी विधा कौन सी है? जीवनी है, आत्मकथा है, उपन्यास है या इंटरव्यू है? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, यह जीवनी विधा की रचना है निराला की साहित्य साधना। अगला प्रश्न है, निराला की साहित्य साधना जीवनी के लेखक कौन हैं? तो इस जीवनी की रचना किसने की है? भगवती चरण वर्मा, रामविलास शर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा। राइट आंसर है इसके लिए option A, option B Bhagwati Charan sorry Ramvilas Sharma. Ramvilas Sharma ने निराला की साहित्य साधना जीवनी की रचना की है। रामविलास शर्मा इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद की सर्वप्रथम प्रकाशित कहानी निम्न में से कौन है? प्रसाद जी के द्वारा सबसे पहले प्रकाशित इनकी कौन सी कहानी है? रशिया बालम, आकाशदीप, ग्राम, तानसेन। ये सारी ही रचनाएँ किसकी हैं? जयशंकर प्रसाद जी की हैं सारी ही रचनाएँ। तो सबसे पहले प्रकाशित कहानी बतानी है और इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन सी है, ग्राम है। जयशंकर प्रसाद की सबसे पहले प्रकाशित जो कहानी है वह ग्राम है। अगला प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद की प्रथम कहानी ग्राम किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? प्रसाद की प्रथम कहानी ग्राम किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? इंदु, सरस्वती, माधुरी, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर ऑप्शन ए है, इंदु पत्रिका में प्रकाशित हुई थी इनकी कहानी। अगला क्वेश्चन है, कवि भारतेंदु नाटक किसके द्वारा लिखा गया है? नाटक का नाम है कवि भारतेंदु और इसकी विधा है नाटक। तो कवि भारतेंदु रचना का नाम है जो कि नाटक विधा की रचना है, किसके द्वारा लिखा गया है? जगदीश चंद्र माथुर, दशरथ ओझा, लक्ष्मी नारायण मिश्र, सत्येंद्र। राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी, लक्ष्मी नारायण मिश्र। तो भारतेंदु, कवि भारतेंदु जो नाटक है यह लक्ष्मी नारायण मिश्र के द्वारा लिखा गया नाटक है। अगला प्रश्न है, भुवन निम्न में से किस रचना का पात्र है? भुवन किसी रचना के पात्र का नाम है तो किस रचना का यह पात्र है बताना है। मेला आंचल, महाभोज, नदी के द्वीप, अंधेर नगरी। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन है नदी के द्वीप। ऑप्शन सी इसके लिए राइट आंसर है। जो भुवन है यह नदी के द्वीप रचना का पात्र है। अगला क्वेश्चन है, समय है सहचर किसकी आत्मकथा है? समय है सहचर यह आत्मकथा विधा की रचना है। पहले आपको देखना है कि यह क्या है, आत्मकथा विधा की रचना है। कभी-कभी रचनाओं की विधाएँ पूछ ली जाती हैं। तो समय है सहचर आत्मकथा विधा की रचना है, किसकी आत्मकथा है बताना है। राइट आंसर देखते हैं इसके लिए। राइट आंसर है ऑप्शन ए रामदरस मिश्र की आत्मकथा है, समय है सहचर। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रांगेय राघव किस युग के कवि हैं? रांगेय राघव किस युग के कवि हैं? प्रयोगवाद, प्रगतिवाद, द्विवेदी युग या भारतेंदु युग? राइट आंसर ऑप्शन बी है, प्रगतिवाद के कवि हैं रांगेय राघव। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मनुज का विलोम निम्न में से क्या होगा? मनुज का विलोम इनमें से क्या होगा? अनुज, दनुज, पशु या इनमें से कोई नहीं? राइट आंसर ऑप्शन बी है दनुज। मनुज का विलोम होता है दनुज। ऑप्शन बी इसके लिए राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, महत्ता का विलोम निम्न में से कौन सा है? महत्ता का विलोम, महत्ता का विलोम बताना है कि कौन सा है। साधुता है, लघुता है, दीर्घता है या इनमें से कोई नहीं? देखिए अभी तो हमें ये विलोम शब्द है ना बहुत इजी लगते हैं, लेकिन जब हम एग्जाम में बैठते हैं तो सारे ऑप्शन एक जैसे ही दिखते हैं, वहाँ पर बहुत कन्फ्यूजन होता है। तो इसलिए जो चीज़ आपको सरल लगती है उसे और ज़्यादा अच्छे से पढ़िए, क्योंकि उसमें हमेशा कन्फ्यूजन होता है। ठीक है, क्योंकि सरल चीज़ ऐसा लगता है कि नहीं हमें आती है, और जब हम एग्जाम पर बैठे होते हैं उस समय की स्थिति बिल्कुल अलग होती है, तो उस समय कुछ ना कुछ ऐसा रहता है, हौच-पौच रह जाता है माइंड में कि सही को भी गलत करके आते हैं, ठीक है। इसलिए अभी आपको क्वेश्चन ईजी रहा होगा, लग रहा होगा कि महत्ता का विलोम सरल है, लेकिन फिर भी मैंने ये डाला है क्वेश्चन में ताकि आप अपने को चेक भी कर सकें। हो सकता है किसी का गलत भी हो और कोई सही आंसर भी दे इसमें। तो इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन बी लघुता। महत्ता का जो विलोम शब्द है वह है लघुता। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है? जो व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण बताना है। जिससे संज्ञा है, संज्ञा के भेद होते हैं, अलग-अलग जो भेद होते हैं संज्ञा के। अभी आपसे व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में पूछा है। ऑप्शन में है गंगा, अध्यापक, लड़का और सहेली। तो इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सा है यह आपको बताना है। आपको पता ही होगा कि व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन है गंगा। तो गंगा इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है? आपको अब नहीं में आंसर देना है। जातिवाचक संज्ञा के बारे में पूछा है जो जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत नहीं आता है। शिक्षक, लेखक, मंत्री या किरण। राइट आंसर ऑप्शन डी है किरण। जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है, बल्कि किरण क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है। ठीक है, किरण किसी लड़की का नाम होता है, है ना। तो जब किसी का, किसी स्पेशल का नाम होता है, मतलब किसी भी व्यक्ति का नाम होगा, नदी का नाम होगा, तो वह क्या कहलाता है? पहाड़ का नाम, पर्वत का नाम होगा, तो वह व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। जैसे अगर पर्वत हम बोल रहे हैं, पर्वत यह व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है, लेकिन पर्वत की जगह हम हिमालय की बात कर रहे हैं तो यह व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। जैसे हमने नदी बोला, यह व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत नहीं आएगा, जबकि नदी की जगह अगर हम गंगा के बारे में बात कर रहे हैं तो गंगा क्या है? नदी का नाम है। या फिर आप गंगा की जगह यमुना लीजिए, यमुना क्या है? नदी का नाम है। या सिंधु नदी का नाम है, तो सिंधु क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। तो इसी प्रकार यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा का जो उदाहरण नहीं था वह पूछा गया था, तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। इसके अतिरिक्त ये सारे जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न है, जिस जिसे माप या तोल सकते हैं पर गिन नहीं सकते हैं, वह किस संज्ञा के अंतर्गत आता है? ऐसा वह संज्ञा कौन सी है जिसका माप या तोल तो होता है लेकिन उसे गिना नहीं जा सकता, उसे किस संज्ञा के अंतर्गत रखेंगे? जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत, स्थानवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा या द्रव्यवाचक संज्ञा? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है। तो ऐसी वस्तु को जिसका कि मापतोल होता है लेकिन उसे गिना नहीं जाता, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखते हैं। इसके अंतर्गत सोना, चांदी, हीरा, मोती जो पदार्थ हैं यह भी द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आते हैं। अगला प्रश्न है, एक मीटर कपड़े से काम चल जाएगा, इस वाक्य में विशेषण है। तो आपको विशेषण बताना है। विशेषण का मतलब क्या है? जो कि जो कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पर आपका विशेषण बताना है कि क्या है, कपड़ा है, काम है, एक मीटर है या निम्न में से कोई नहीं है। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन है सी, एक मीटर। एक मीटर जो है यह क्या है? विशेषण का उदाहरण है। देखिए कपड़ा है, किसी वस्तु का नाम, यानी कि क्या हो गया? संज्ञा हो गया। से काम चल जाएगा तो यह इसका <clears throat> इसके बारे में बता रहा है, लेकिन इसकी विशेषता क्या है कि कपड़ा कैसा है, कितना है, कपड़ा की क्या है, एक मीटर है। तो यह जो बता रहा है यह इसकी क्या है, विशेषता है। जैसे मान लो इसकी जगह पर लाल कपड़ा, लाल रंग का कपड़ा <clears throat> लाल रंग का कपड़ा होता तो लाल जो होता वह क्या होता, विशेषण होता। उसी प्रकार अगर एक मीटर है तो यह भी विशेषण के अंतर्गत ही आता है। अगला प्रश्न है, बचपन और जवानी की उम्र के बीच की संधि के लिए एक शब्द है। बचपन और जवानी की उम्र के बीच की जो संधि होती है उसे क्या कहा जाता है? वयस्कता कहते हैं, वयः संधि कहते हैं, किशोरावस्था कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन है बी, वयः संधि। बचपन और जवानी के उम्र के बीच की जो संधि कहलाती है, बचपन और जवानी की उम्र के बीच की जो संधि कहलाती है वह कहलाती है वयः संधि। अगला क्वेश्चन है, संधि जिसमें कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता है उसे कहते हैं। जब किसी संधि से जिसमें कोई भी विकार या परिवर्तन नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? विकारी कहते हैं, अविकारी, विक्रय या विकाराधीन। राइट आंसर है अविकारी। अगला क्वेश्चन है, लाभ यहाँ पर संधि नहीं होगा तो जिस वाक्य में कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता, अब विकार और परिवर्तन का प्रयोग अव्यय के लिए ही किया जाता है। वाक्य में, जिस वाक्य में जिससे कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता है उसे विकारी कहते हैं, ठीक है। जिस शब्द से कोई विकार या परिवर्तन नहीं होता है तो उसे अविकारी कहते हैं। अगला प्रश्न है, लाभ पाने की इच्छा के लिए एक शब्द है। अगर लाभ पाने की इच्छा है तो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? जिज्ञासा होगा, लालच है, लिप्सा है या फिर युयुत्सा है। लाभ पाने की इच्छा के लिए एक शब्द बताना है, क्या है? राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी लिप्सा। लाभ पाने की इच्छा के लिए जो एक शब्द है वह है लिप्सा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से विलोम शब्द का कौन सा युग्म गलत है? विलोम शब्द दिए गए हैं और एक ऐसा है जो कि गलत है। अत्यधिक का अत्यंत, अकंटक का कंटकित, अनुभूत का अननुभूत, अनुयायी का विरोधी। तो इसमें से कौन सा सही है बताना है। राइट आंसर ऑप्शन ए है, अत्यधिक का अत्यंत नहीं होता है, अत्यधिक का होगा अत्यल्प, ठीक है। यहाँ पर आपका अत्यंत, अत्यंत लिखा है, अत्यंत का मतलब भी ज़्यादा ही होता है। तो इसके अतिरिक्त ये सब सही हैं। अकंटक का कंटकित ही होता है, अनुभूत का अननुभूत होता है, अनुयायी का विरोधी होता है। अगला प्रश्न है, अभिसरण का विलोम निम्न में से कौन सा होगा? अभिसरण का विलोम इनमें से कौन सा होगा? अभिमुख होगा, अनवीकरण होगा, परिमिति होगा, परिमित होगा या अपसरण होगा। तो अभिसरण के लिए विलोम बताना है। राइट आंसर ऑप्शन डी है, अभिसरण का जो विलोम है वह अपसरण होता है। अगला क्वेश्चन है, सदाचारी शब्द का विलोम निम्न में से कौन सा होगा? सदाचारी शब्द का विलोम बताना है, क्या होगा? असदाचार, निराधार, असभ्य, व्यभिचारी।
तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, व्यभिचारी होगा इसके लिए। सदाचारी के लिए जो शब्द होता है वह है व्यभिचारी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा एक, निम्न में से कौन सा एक वर्ण शब्द का अनेकार्थी नहीं है? तो इनमें से जो वर्ण वर्ण जो है, वर्ण शब्द है, इसका अनेकार्थी कौन सा नहीं है? अनेक, ये इतने दिए गए हैं, इनमें से मतलब कि वर्ण का अर्थ इनमें से एक होगा जो कि नहीं होगा, उसके अतिरिक्त तो सारे ही वर्ण के अर्थ होंगे। अनेकार्थी अर्थ वो शब्द वह होता है जिसमें एक शब्द के अलग अलग अर्थ निकलते हैं। तो इसमें वर्ण शब्द के अलग अलग अर्थ कौन कौन से हैं ये आपको बताना है, यानी कि कौन सा नहीं है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, जो अंधा है यह वर्ण शब्द का अनेकार्थी नहीं है। तो वर्ण शब्द का रंग भी होता है अर्थ, अक्षर भी होता है, जाति भी होता है। ठीक है, वर्ण शब्द का अर्थ रंग भी होता है, अक्षर भी होता है, जाति भी होता है, लेकिन इसका अर्थ अंधा नहीं होता है, आपसे नहीं पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक सूरदास शब्द का अनेकार्थी नहीं है? फिर से आपके अनेकार्थी में आ गया कि सूरदास जो शब्द है इसका इनमें से कौन सा अर्थ नहीं है, जो नहीं है वो बताना है। सूर्य, अंधा, वीर, सोरा। तो इसके लिए राइट आंसर है, देखिए ये यहाँ पर क्वेश्चन ही कुछ गलत हो गया है, यहाँ पर सूरदास नहीं था, ये सूर था, ठीक है। सूर क्या है यहाँ पर क्वेश्चन, सूर, कि इनमें से कौन सा एक सूर शब्द का अनेकार्थी नहीं है। तो इसके लिए देखिए सूर के लिए सूर्य भी कहते हैं, सूर को अंधा भी होता है सूर के लिए, और वीर, सूरवीर पढ़ा होगा आपने सूर। तो ये तीनों ही अर्थ हैं सूर के, सूर्य भी है, सूर्य भी है, अंधा भी है, वीर भी है, लेकिन इसका अर्थ सोना नहीं होता। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक गुंगा शब्द का अनेकार्थी नहीं है? गुंगा, गुंगा शब्द का अनेकार्थी जो नहीं है वो बताना है। मूक, विवश, भीषण, चुप। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, भीषण इसका अर्थ नहीं होता है, क्योंकि नहीं मैं आपको बताना है तो भीषण इसका अर्थ नहीं होता है। इसके अतिरिक्त गुंगा का अर्थ मूक भी होता है, गुंगा का मतलब विवश भी होता है और गुंगे का मतलब चुप भी होता है। अगला क्वेश्चन है, उबालना शब्द का तत्सम रूप निम्न में से कौन सा है? उबालना, उबालना शब्द का तत्सम रूप बताना है। उद्वालन है, उपलम्भ है, उद्गलन है या उद्घाटन है। राइट आंसर है ऑप्शन ए उद्वालन। उबालना का जो तत्सम रूप है, उबालना शब्द का तत्सम रूप है उद्वालन।
उबालना शब्द का तत्सम रूप उद्वालन होता है। अगला प्रश्न है, तत्सम तद्भव का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तत्सम और तद्भव का एक और आपके तत्सम लिखे गए हैं, इस ओर तत्सम है और इस ओर तद्भव है, तो कहाँ आपका जोड़ा सही नहीं है यह बताना है। देखिए ऑप्शन है, अंगरक्षक को अंगरखा कहते हैं, अंगरक्षक तत्सम है तो तद्भव में अंगरखा होता है। अंगिष्ठिका तत्सम रूप है, अंगीठी तद्भव रूप है, आभीर तत्सम रूप है, अहीर तद्भव रूप है, आखेट तत्सम रूप है, अकेट तद्भव। ये तो इसके लिए राइट आंसर देखिए ये वाला ही है, डी वाला ही है। आखेट का जो तद्भव रूप है वो आकेट नहीं होता है, ठीक है, आकेट नहीं होता है, तो इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है। आखेट का तद्भव रूप आकेट नहीं होता है, इसके अतिरिक्त यह सारे सही हैं। अगला प्रश्न है, दमन निम्न में से किस प्रकार का शब्द है? दमन किस प्रकार का शब्द है? तत्सम है, तद्भव है, देशज है या विदेशी है? इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन ए है, जो दमन शब्द है यह तत्सम शब्द का उदाहरण है। ऑप्शन ए राइट आंसर है, दमन तत्सम शब्द है। अगला प्रश्न है, अगद शब्द का अर्थ निम्न में से क्या है? अगद, अगद शब्द का अर्थ क्या है? बाजूबंद, रोग रहित, अत्यधिक सुख, कपड़े का छोर। राइट आंसर ऑप्शन बी है, अगद शब्द का अर्थ होता है रोग रहित, ठीक है, अगद शब्द का अर्थ होता है रोग रहित। अगला प्रश्न है, अनंतर शब्द का अर्थ निम्न में से कौन सा है? अनंतर शब्द का अर्थ क्या होगा? बहुत दूर, अंतिम, बाद या फर्क? राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन सी है, अनंतर शब्द का अर्थ होता है बाद, अनंतर शब्द का अर्थ होता है बाद। अगला प्रश्न है, वह धन जो आधिकारिक रूप से राज्य को मिलता हो, वह धन जो आधिकारिक रूप से राज्य को मिलता हो उसके लिए एक शब्द बताना है। राजपत्रित है, राजकोष कहलाता है, राजस्व कहलाता है या लगान कहलाता है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, वह धन जो आधिकारिक रूप से राज्य को मिलता है वह राजस्व कहलाता है। अगला प्रश्न है, उत्तराधिकार में मिली जायदाद के लिए एक शब्द है। उत्तराधिकार में मिली जायदाद के लिए एक शब्द क्या होगा? रिक्त, रिक्त, विधान, रज्जु। राइट आंसर ऑप्शन बी है, रिक्त होता है। उत्तराधिकार में मिली जायदाद के लिए एक शब्द होता है रिक्त। अगला है, कानून का रूप देने के लिए प्रस्तुत किया गया प्रस्ताव या मसौदा। जब कानून का रूप देने के लिए प्रस्ताव या मसौदा तैयार किया, प्रस्तुत किया जाता है उसे कहते हैं विधेयक, कानून, अधिनियम, अधिवर। राइट आंसर है ऑप्शन ए, विधेयक कहलाता है। जब कानून का रूप प्रदान करने के लिए मसौदा प्रस्तुत किया जाता है तो। वह शास्त्र जिसमें यंत्रों के बनाने, चलाने और सुधारने का विवेचन होता है वह कहलाता है विज्ञान, यांत्रिकी, यंत्रशास्त्र, इनमें से कोई नहीं।
राइट आंसर ऑप्शन बी है, यांत्रिकी कहलाता है जिस जिस शास्त्र में यंत्र को बनाने, चलाने और सुधारने का विवेचन होता है। यज्ञ करने और कराने वाला व्यक्ति के लिए एक शब्द है। यज्ञ करने वाला और कराने के लिए एक शब्द है साधु, ब्राह्मण, यज्ञोपवीत, याज्ञिक। राइट आंसर ऑप्शन डी है, याज्ञिक कहलाता है जो यज्ञ करने वाला होता है या फिर यज्ञ करवाने वाला होता है। विद्यापति के गीत कविता किसके द्वारा लिखी गई है? विद्यापति के गीत यह कविता विधा की रचना है, किसने लिखी है? विद्यापति ने, मैथिली शरण गुप्त ने, त्रिलोचन ने या नागार्जुन ने? राइट आंसर है ऑप्शन डी नागार्जुन। विद्यापति के गीत यह रचना लिखी गई है नागार्जुन के द्वारा। रंग में भंग नाटक की रचना किसके द्वारा की गई है? रंग में भंग, यहाँ पर भंग हो गया है, यह भंग है, नाटक विधा की रचना है, यह किसके द्वारा लिखी गई है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, मैथिली शरण गुप्त, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, भारतेंदु हरिश्चंद्र। राइट आंसर है ऑप्शन बी मैथिली शरण गुप्त की यह रचना है रंग में भंग। अगला क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर को उनकी किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? रामधारी सिंह दिनकर को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, किस रचना के लिए दिया गया था? समानांतर, संस्कृति के चार अध्याय, रेणुका, कुरुक्षेत्र। राइट आंसर है संस्कृति के चार अध्याय। संस्कृति के चार अध्याय के लिए रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनसत्तर। राइट आंसर ऑप्शन ए है उन्नीस सौ उनसठ में रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है, हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को साहित्य अकादमी पुरस्कार उनकी किस रचना के लिए दिया गया? तो बताना है कि हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को साहित्य अकादमी पुरस्कार उनकी किस रचना के लिए दिया गया? शेखर एक जीवनी, कितनी नावों में कितनी बार, हरी घास पर क्षण भर, आँगन के पार द्वार। तो इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी आँगन के पार द्वार। इसके लिए इनको दिया गया साहित्य अकादमी पुरस्कार। और इनकी रचना है कितनी नावों में कितनी बार, इसके लिए इनको दिया गया ज्ञानपीठ पुरस्कार। जब मैंने अपनी पहली वीडियो में इसके बारे में बताया था कि इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार कितनी नावों में कितनी बार दिया गया है, रचना के लिए दिया गया है, तो मैंने आपको इसे ध्यान में रखने के लिए भी बताया था कि जब वो कितनी नावों में कितनी बार बैठे तो इससे उनकी ज्ञान में वृद्धि हुई। तो इसका मतलब कि क्या है, ज्ञानपीठ पुरस्कार। जब हम किसी चीज़ को बार बार करते हैं कोई कार्य को, तो हमको उसमें ज़्यादा ज्ञान मिलते रहता है ना। तो इसी से आप इसको रिलेट कर लीजिए कि कितनी नावों में कितनी बार बैठे, तो इसलिए उनको ज्ञान मिला, यानी कि उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, ठीक है। और आँगन के पार द्वार, यानी कि आँगन के पार द्वार पर बैठकर वो क्या करते थे, साहित्य सुना करते थे, साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। तो आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ चौंसठ में या उन्नीस सौ अड़सठ में? राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौंसठ में, उन्नीस सौ चौंसठ में हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। किसके लिए? आँगन के पार द्वार रचना के लिए। ठीक है, अगला है सुमित्रानंदन पंत के कविता संग्रह पल्लव में कितनी रचनाओं का संकलन है? इनकी रचना संग्रह है पल्लव, इसमें कितनी रचनाओं कविताओं का संकलन है? दस, पंद्रह, बीस या बत्तीस? राइट आंसर ऑप्शन डी है बत्तीस रचनाओं का संकलन इसमें मिलता है, बत्तीस रचनाओं का संकलन है। अगला क्वेश्चन है, वयस निम्न में से किसका पर्यायवाची है? वयस का पर्यायवाची शब्द बताना है। आयु, आत्मा, इंद्र, कौवा। राइट आंसर है ऑप्शन ए आयु। वयस का पर्यायवाची शब्द है आयु। निम्न में से कौन सा एक आवाज का पर्यायवाची शब्द है? आवाज, जो आवाज है इसके पर्यायवाची शब्द है इच्छा, विभू, सब्यसाची या रव। राइट आंसर ऑप्शन डी है, आवाज का पर्यायवाची शब्द है रव। अगला शब्द है, अगला क्वेश्चन है, कस्तूरी कुंडल बसै। कस्तूरी कुंडल बसै किसकी आत्मकथा है? कस्तूरी कुंडल बसै क्या है? आत्मकथा विधा की रचना है। किसकी आत्मकथा है? राइट आंसर है ऑप्शन सी मैत्रेयी पुष्पा की आत्मकथा है कस्तूरी कुंडल बसै। अंधायुग किस प्रकार का निबंध है? अंधायुग जो निबंध है यह किस प्रकार का निबंध है? ऐतिहासिक, पौराणिक, प्रतीक या गीति है तो गीति निबंध है। अगला क्वेश्चन है, ठुमरी किसकी रचना है? ठुमरी के जो रचनाकार हैं उनका नाम है फणीश्वर नाथ रेणु। ठुमरी फणीश्वर नाथ रेणु की रचना है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अनुमोदन का अंत संस्मरण के लेखक निम्न में से कौन है? अनुमोदन का अंत संस्मरण किसके द्वारा लिखा गया है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, धर्मवीर भारती, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन डी महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना है अनुमोदन अनुमोदन का अंत। ऑप्शन डी इसके लिए राइट आंसर है। इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।